टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 में लगातार दो मैच हारने के बाद भारतीय खिलाड़ियों की जमकर आलोचना हो रही है। सोशल मीडिया पर भारतीय खिलाड़ियों को बुरा भला कहा जा रहा है, यहां तक कि उनकी फैमिली को भी हार का जिम्मेदार ठहराया जा रहा है और भारत के कुछ बिगड़े फैंस उन्हें गालियां भी दे रहे हैं। खेल से इतर किसी भी तरह की बातें बर्दाश्त नहीं की जा सकती और इसे किसी भी सूरत में डिफेंड नहीं किया जा सकता है। पाकिस्तान के तेज गेंदबाज मोहम्मद आमिर ने भारतीय खिलाड़ियों का बचाव किया है। आमिर ने उन सभी को लताड़ा है जो टीम इंडिया के खिलाड़ियों को गालियां दे रहे हैं और उनकी फैमिली के बारे में भद्दी भद्दी बातें लिख रहे हैं। ट्विटर का सहारा लेते हुए मोहम्मद आमिर ने कहा, मैं अब भी मानता हूं कि टीम इंडिया बेस्ट टीम है, ये सिर्फ अच्छे और बुरे समय की बात है, लेकिन खिलाड़ियों को और उनके परिवार को गाली देना शर्म की बात है। अंत में हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि ये सिर्फ क्रिकेट का खेल है। बता दें कि टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 में टीम इंडिया का प्रदर्शन अब तक निराशाजनक रहा है। ना बल्लेबाजों ने जिम्मेदारी उठाई और ना ही गेंदबाजों ने अच्छा प्रदर्शन किया। पाकिस्तान के खिलाफ अपने पहले मुकाबले में भारत को 10 विकेट से हार मिली। इसके बाद न्यूजीलैंड के खिलाफ टीम को 8 विकेट से शिकस्त का सामना करना पड़ा है। दुबई में खेले गए करो या मरो मुकाबले में भारत की बल्लेबाजी बेहद खराब रही थी, जिसके बाद ट्रोल्स को यह मौका मिल गया कि वो कुछ भी ऊट पटांग ऊल जलूल बातें खेल से अलग भी कर सके। भारतीय टीम के मुकाबले में कोई भी भारत का खिलाड़ी 30 का आंकड़ा पार नहीं कर सका। टीम इंडिया 20 ओवरों में महज 110 रन ही जोड़ पाई, जिसके बाद भारतीय बल्लेबाजी को भी ट्विटर पर जमकर ट्रोल किया गया। इसके बाद जब गेंदबाजी की बात आई तो वहां पर भी भारतीय गेंदबाजों ने कोई बड़ा कारनामा नहीं किया। न्यूजीलैंड की टीम आसानी से इस मुकाबले को जीतकर सेमीफाइनल के करीब पहुंच गई, जबकि भारतीय गेंदबाजों को भी ट्विटर पर निशाना बनाया गया। लगातार दो हार के बाद टीम इंडिया के लिए सेमीफाइनल की राह अब बहुत कठिन हो गई है। उसे अपने बचे हुए तीनों मुकाबले जीतने होंगे। साथ ही ये भी दुआ करनी होगी कि अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड अपने मुकाबले हारे, और ऐसा अभी की स्थिति में तो होता नहीं दिख रहा। भारतीय टीम उम्मीद करेगी कि उसके समीकरण के हिसाब से आगे के मैचेस खेले जाएं, जिससे भारतीय टीम को फायदा हो सके। ये तो हुई मैच की बात, आमिर के बयान की बात, लेकिन खेल से जुड़ी और तमाम खबरें आपको Lallantop पर मिलती रहेंगी। साथ ही साथ अगर आपने अब तक Lallantop SPORTS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक है, जल्दी से उस पर क्लिक कीजिए और यूट्यूब चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए। वहां पर आपको क्रिकेट के अलावा बाकी खेलों से जुड़ी खबरें भी मिलेंगी और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का ये जो कवरेज है ये लगातार Lallantop पर जारी है। इस स्टोरी को लिखा था हमारे साथी अविनाश ने, कैमरे के पीछे हैं दीपक, मैं हूं विपिन। शुक्रिया।